सो गुड मॉर्निंग गाइस, और आपके crack exam चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 12 फरवरी के इंपॉर्टेंट Current Affairs को हम लोग कवर करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है, हाल ही में किसने wild life photographer of the year 2021 का पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा रॉबर्ट इरविन ने। तो ऑस्ट्रेलियन वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर है ये रॉबर्ट इरविन, और इन्होंने अभी wild life photographer of the year people's choice award प्रतियोगिता में पहला पुरस्कार जीता है। तो रॉबर्ट इरविन ने बुश फायर नाम की इमेज के लिए ये पुरस्कार जीता है, जो कि 2020 में विनाशकारी ऑस्ट्रेलियाई बुश फायर की तस्वीर है। तो इनका नाम याद रखना, रॉबर्ट इरविन इनका नाम है। ये कहाँ से हैं? ऑस्ट्रेलिया से हैं। बाकी रवि गायकवाड़, नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार जीता था इन्होंने। डॉक्टर कैरोलिना अरूजो, ये ब्राजील की गणितज्ञ हैं और 2020 का युवा गणितज्ञ रामानुजन पुरस्कार जीता था इन्होंने। और सर्गेई गोर्शकोव, ये रशिया के हैं और आप, आपको याद होगा wild life photographer of the year 2020 का खिताब जीता था इन्होंने। और इनके साथ एक और नाम मैंने आपको बताया है, ऐश्वर्या श्रीधर का। उन्हें बिहेवियर इन्वर्टिब्रेट्स कैटेगरी में 2020 का वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर का अवार्ड मिला था। तो वो नाम भी आप याद रखेंगे। और आज का नाम भी जो है रॉबर्ट इरविन। बढ़ते आगे। फिर हाल ही में विश्व यूनानी दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 11 फरवरी को। तो हर साल 11 फरवरी को ये वर्ल्ड यूनानी डे के रूप में मनाया जाता है और ये दिन हर साल प्रसिद्ध यूनानी विद्वान और समाज सुधारक हकीम अजमल खान की जयंती के रूप में मनाया जाता है। पहला जो यूनानी दिवस है वो 2017 में केंद्रीय अनुसंधान संस्थान यूनानी चिकित्सा हैदराबाद में मनाया गया था। और आपको बता दूं, यूं तो यूनानी चिकित्सा पद्धति ये यूनान में उत्पन्न हुई और इसकी नींव हिप्पोक्रेट्स के द्वारा रखी गई थी। बाकी देखो तो फरवरी में कौन कौन से डे हमने मनाए। एक फरवरी को भारतीय तटरक्षक बल इंडियन कोस्ट गार्ड फोर्स ने अपना 45वां स्थापना दिवस मनाया। दो फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे होता है, जिसकी थीम थी वेटलैंड्स एंड वाटर। चार फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे मनाया, जिसकी थीम थी I am and I will. और चार फरवरी को ही अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस, international day of human fraternity के रूप में मनाया, जिसकी थीम थी a pathway to the future. फिर दस फरवरी को विश्व दलहन दिवस यानी कि वर्ल्ड पल्सेस डे, और दस फरवरी को ही नेशनल डी वार्मिंग डे, राष्ट्रीय कृमि निवारण दिवस के रूप में मनाया। और 11 फरवरी को international day of women and girls in science के रूप में मनाया। तो अभी फरवरी में ये इंपॉर्टेंट डेज हम लोग मना चुके हैं, इनको याद रखना। और देखो डेज से रिलेटेड एक और क्वेश्चन मैं आपको आगे कराऊंगा, तो वो हम आगे बढ़ेंगे, अभी हम पढ़ते हैं आगे।
फिर है बायो एशिया, ये किस भारतीय राज्य या यूनियन टेरिटरी के द्वारा आयोजित एक प्रमुख शिखर सम्मेलन है? तो आंसर होगा तेलंगाना। तो बायो एशिया ये तेलंगाना के द्वारा आयोजित ये एक वैश्विक शिखर सम्मेलन है जो जीवन विज्ञान पर विशेष ध्यान देने के साथ विभिन्न क्षेत्रों में वैज्ञानिकों और व्यवसायों को एकजुट करता है। ये जो बायो एशिया है अभी इसका अठारहवां संस्करण 22 और 23 फरवरी को आयोजित किया जाएगा। और इस शिखर सम्मेलन की थीम क्या है? मूव द निडल। कहाँ पे होगा? तेलंगाना में। तो ये रहा मैप में तेलंगाना। देखो इसकी कैपिटल हैदराबाद है। हैदराबाद से आप जानते हो दुनिया का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर शुरू हुआ ये हैदराबाद में ही। और हैदराबाद शहर का मेट्रो रेल नेटवर्क ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा मेट्रो रेल नेटवर्क बना, पहला दिल्ली है। उसके अलावा देश का पहला रिमोट मॉनिटरिंग सिस्टम ये लॉन्च हुआ अभी हैदराबाद में। और हैदराबाद में जो नेहरू जूलॉजिकल पार्क है उसे आईएसओ सर्टिफिकेट भी मिला था और इसी के साथ आईएसओ सर्टिफिकेट पाने वाला ये देश का पहला देश का पहला चिड़ियाघर बना। बाकी अभी तेलंगाना ने कानूमा त्योहार भी मनाया था। उसके अलावा अर्बन लोकल बॉडीज यानी कि शहरी स्थानीय निकाय सुधारों को लागू करने वाला तीसरा राज्य बना था तेलंगाना। पहले दो कौन से हैं? मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश। बाकी देखो हम लोगों ने पढ़ा था कि दक्षिण भारत का पहला बंदरों के बचाव के लिए पुनर्वास केंद्र ये स्थापित होगा कहाँ पे? तेलंगाना में। तेलंगाना सरकार ने गर्भवती महिलाओं के लिए लंच बॉक्स शुरू किए थे। भारत का पहला जंगल पार्क कोंडे गोरे ये तेलंगाना में स्थापित किया गया। और किसानों के लिए रयतु वेदिका कार्यक्रम भी शुरू किया था तेलंगाना सरकार ने। और याद रखना इलेक्ट्रिक वाहन नीति को लागू करने वाला ये तीसरा राज्य बना, इससे पहले दिल्ली और गुजरात ऐसा कर चुके हैं। और भूमि और संपत्ति पंजीकरण के लिए धरणी पोर्टल को भी लॉन्च किया था। और तेलंगाना के पहले गृह मंत्री का नाम क्या था? नरसिम्हन रेड्डी, उनका भी निधन हो गया। अच्छा, तेलंगाना के भी नए चीफ जस्टिस बनी थी कौन? हिमा कोहली, और ये यहाँ की पहली महिला चीफ जस्टिस है, इनका नाम याद रखना। यहाँ के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव हो गए और गवर्नर है तमिलिसाई सौंदरराजन। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बोर्ड में नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा श्रीधर वेम्बू को। तो टेक उद्यमी और जोहो के संस्थापक हैं ये श्रीधर वेम्बू, जिनको नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजरी बोर्ड में नियुक्त किया गया है। अभी इनको पद्मश्री सम्मान से भी सम्मानित किया गया था। और इसी तरह से आपको याद होगा अगर डेली आप लोग हमारे Current Affairs का लेक्चर पढ़ते होंगे तो ये जो एस एन सुब्रमण्यम है, भारत के अभी राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के नए अध्यक्ष बने थे ये, तो इनका नाम भी ध्यान रखना। बाकी जेके शिवन धनलक्ष्मी BANK के एमडी सीईओ बने, Ajay Singh boxing federation of India के दोबारा से अध्यक्ष बने और आयशा अजीज भारत की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनी थी ये। बढ़ते आगे।
फिर है हाल ही में वी विल श्योरली सस्टेन नाम की बुक को लॉन्च किया गया, ये बुक लिखी किसने है? तो आंसर होगा अभिजीता गुप्ता। और अभिजीता गुप्ता का नाम आप पहले भी पढ़ चुके हो, याद करो पिछले साल नवंबर की बात इनकी एक बुक आई थी हैप्पीनेस ऑल अराउंड, और उस बुक को लिखने के बाद ये जो अभिजीता गुप्ता है ये सबसे कम उम्र की लेखिका बन गई थी। और अभी इन्होंने एक और बुक लिखी है जिसका नाम है वी विल श्योरली सस्टेन. इनका नाम याद रखना, अभिजीता गुप्ता इनका नाम है। मात्र दूसरी कक्षा में पढ़ती हैं ये। बाकी Kartikeya Ladda life unknown a passage through India नाम की बुक लिखी। Vishwaroop Roy Chowdhury one question that can save your life नाम की बुक लिखी। और Shri Iyer who painted my lust red नाम की बुक लिखी। बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ फरवरी 2021 में मनासा वाराणसी को VLCC Femina Miss India 2020 का ताज पहनाया गया। ये जो मनासा है ये किस राज्य से है? तो आंसर होगा तेलंगाना। तो भी तेलंगाना की मनासा वाराणसी को VLCC Femina Miss India World 2020 का ताज पहनाया गया। और इनके अलावा हरियाणा की मनिका शिवकंद, इनको VLCC Femina Miss Grand India 2020 घोषित किया गया। तो वो नाम भी आप ध्यान रखना। बाकी तेलंगाना के बारे में तो हम ऑलरेडी पीछे पड़ चुके हैं, तो अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में भारत के किस राज्य में विश्व के सबसे पुराने पशु जिसको कहते हैं डिंकिनसोनिया, इसका एकमात्र जीवाश्म भी खोजा गया? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश की जो भीमबेटका की गुफाएं हैं वहां पे मिला है ये दुनिया के सबसे पुराने जानवर डिंकिनसोनिया का जीवाश्म। ये करीब 57 करोड़ साल पुराना जीवाश्म है। और ये प्रश्न इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत में पहली बार इस जानवर का जीवाश्म मिला है। अब मध्य प्रदेश में मिला है तो ये रहा मैप में मध्य प्रदेश, देखो इसकी कैपिटल भोपाल है, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हो गए और गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। बाकी अभी मध्य प्रदेश सरकार ने पंख योजना को शुरू किया था। दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर प्लांट जिसकी कैपेसिटी है 600 मेगावाट, ये बन रहा है कहाँ पे? खंडवा जिले में नर्मदा नर्मदा नदी पर बन रहा है ये। किस बांध पर? तो ओमकारेश्वर बांध पर आंसर कर देना। और देश का पहला बुद्धिस्ट थीम पार्क ये बन रहा है कहाँ पे? मध्य प्रदेश के सांची में। उसके अलावा मध्य प्रदेश सरकार ने भी लॉन्च पेड योजना शुरू की, एक जिला एक शिल्प अभियान शुरू किया। और उत्तर प्रदेश के बाद धार्मिक स्वतंत्रता विधेयक 2020 को मंजूरी देने वाला ये दूसरा राज्य बना। मतलब अब शादी के नाम पर धर्म परिवर्तन नहीं कर सकेंगे लोग। अच्छा, अभी मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बने? मोहम्मद रफीक बने हैं। उसके अलावा अभी मध्य प्रदेश ने पोषित परिवार सुपोषित प्रदेश अभियान शुरू किया था। और मध्य प्रदेश सरकार ने प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर योजना के तर्ज पर मुख्यमंत्री रूरल स्ट्रीट वेंडर स्कीम को शुरू किया। और एक केंद्र की योजना है ना, किसान सम्मान निधि योजना, जिसमें केंद्र सरकार किसानों किसानों को साल के छः हज़ार रुपये देती है, दो दो हज़ार रुपये करके। उसी के तर्ज पर मध्य प्रदेश सरकार ने किसान कल्याण योजना शुरू की थी, जिसमें वो राज्य के किसानों को चार हज़ार रुपये देगी साल भर में।
उसके अलावा मध्य प्रदेश के छतरपुर जिला पुलिस ने एक संकल्प बुजुर्गों के नाम अभियान शुरू किया। मध्य प्रदेश की बैतूल जिला पुलिस ने आसपास योजना शुरू की थी मध्य प्रदेश में आत्महत्या सुसाइड के केसेस को कंट्रोल करने के लिए। और स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 जो आया था उसमें लगातार चौथी बार सबसे स्वच्छ रहा इंदौर। इंदौर में आपको देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट मिलेगा जिसे इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिल गया। और और इंदौर में ही देश का पहला और दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री म्यूजियम बनेगा। यहीं पे रोको टोको अभियान शुरू हुआ था। एक मास्क अनेक जिंदगी नाम से एक जन जागरूकता अभियान शुरू हुआ। और मास्क से रिलेटेड एक और योजना है यहाँ की जीवन शक्ति योजना। योजना। उसके अलावा देखो मध्य प्रदेश में एक रामसर साइट आपको मिलेगी जिसे कहते हैं भोजताल। तीन वैसे यहाँ पे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं। एक तो भीमबेटका की गुफाएं हो गई, सांची स्तूप हो गया और खजुराहो के मंदिर हो गए। बाकी कान्हा नेशनल पार्क है यहाँ पे, वन विहार नेशनल पार्क हो गया, संजय नेशनल पार्क हो गया, पन्ना नेशनल पार्क हो गया, सतपुड़ा नेशनल पार्क हो गया, माधव नेशनल पार्क हो गया, पेंच नेशनल पार्क हो गया और एक बांधवगढ़ नेशनल पार्क आपको यहाँ पे मिलेगा। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है अभी 13 फरवरी से 15 फरवरी 2021 तक किस राज्य में मांडू महोत्सव मनाया जाएगा? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश में। तो अभी 13 से 15 फरवरी तक मध्य प्रदेश के ऐतिहासिक शहर मांडू में दो दिनों तक ये मांडू महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। अब किया जाएगा ये मध्य प्रदेश में, और मध्य प्रदेश को तो अभी हम पीछे ही पड़ चुके हैं, तो अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने 10 साल का अंतरिक्ष कार्यक्रम लॉन्च किया? तो आंसर होगा टर्की ने। तो अभी टर्की के जो राष्ट्रपति हैं रेसेप तैयप एर्दोगान, इन्होंने राष्ट्र के लिए एक महत्वाकांक्षी 10 साल के अंतरिक्ष कार्यक्रम का अनावरण किया, यानी कि रिलीज किया। तो इस कार्यक्रम में चंद्रमा के लिए मिशन, अंतरिक्ष में मानव युक्त मिशन। तो बताओ किस देश ने भी 10 साल का अंतरिक्ष कार्यक्रम लॉन्च किया? तो आंसर होगा टर्की। अब बात टर्की की है तो ये रहा मैप में टर्की, कैपिटल इसकी अंकारा हो गई, करेंसी है टर्किश लीरा, इसके प्रेसिडेंट हैं रेसेप तैयप एर्दोगान। बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 8 फरवरी को। तो देखो वैसे तो इसका कोई फिक्स डे नहीं होता है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस ये हर साल फरवरी के दूसरे सोमवार को मनाया जाता है। तो इस साल ये 8 फरवरी को मनाया गया इंटरनेशनल एपिलेप्सी डे। अच्छा, एक और डे मैं आपको बता दूं, 9 फरवरी को इंटरनेट सुरक्षा दिवस यानी कि सेफर इंटरनेट डे के रूप में मनाया गया। इसे हर साल फरवरी के दूसरे हफ्ते के दूसरे दिन मनाया जाता है। तो इस बार 9 फरवरी को हम इंटरनेट सुरक्षा दिवस मना रहे हैं, जिसकी थीम है together for a better internet. Internet से याद होगा अभी ओकला ने जो global internet speed test index 2020 को रिलीज किया था, उसमें भारत मोबाइल इंटरनेट स्पीड के मामले में 129 नंबर पे था। तो भारत तो इसमें 129 नंबर पे था और टॉप पे था कतर। बढ़ते आगे।
फिर बताओ, अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने किस विमान वाहक पोत के विघटन पर रोक लगा दी है? विघटन यानी कि उसके तोड़फोड़ पर। तो आंसर होगा आईएनएस विराट। तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने, सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाल ही में डीकमीशन किए गए विमान वाहक आईएनएस विराट के विघटन पर रोक लगाने का आदेश दिया है। एक्चुअली में पिछले साल metal scrap trade corporation limited के द्वारा की गई एक नीलामी में श्री राम शिप ब्रेकर्स ने इस जहाज को खरीदा था। तो अभी आपको याद रखना है, सुप्रीम कोर्ट ने अभी किस विमान वाहक पोत के विघटन पर रोक लगा दी, तो आंसर होगा आईएनएस विराट। बढ़ते हैं आगे। अच्छा, फिर बताओ, अभी SBI के अनुसार वित्त वर्ष 2020-21 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान लगाया? तो आंसर होगा माइनस का सेवन परसेंट। इसके अलावा जो वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट का इसने अनुमान लगाया था वो तो वही है, प्लस का 11%, उसमें कोई चेंजेस नहीं है। इसके अनुसार बात कर रहे हैं स्टेट BANK ऑफ इंडिया के अनुसार। स्टेट BANK ऑफ इंडिया के चेयरमैन कौन है? मुंबई में हेडक्वार्टर है। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा गया था कि ब्लूमबर्ग द्वारा जारी इनोवेशन इंडेक्स में भारत किस रैंक पे रहा, तो आंसर होगा 50 पे, और इसमें टॉप पे था साउथ कोरिया। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज, अगर वीडियो अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो के लिंक को एक बार शेयर ज़रूर कर देना। जो भी आपका स्टडी ग्रुप हो गया, व्हाट्सएप ग्रुप हो गया, फेसबुक हो गया, वहाँ पे इस वीडियो के लिंक को एक बार प्लीज़ शेयर ज़रूर करना। तो गाइज, इन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके मैंने एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है। तो अगर आपने वीडियो बिल्कुल ध्यान से देख लिया है तो वहां जाइए और इन सभी क्वेश्चंस का आप प्रैक्टिस लगा लीजिए, ताकि ये सारे क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से याद हो जाए। और जो नए स्टूडेंट इसे पहली बार देख रहे हैं, आपको बता दूं कि क्विज में अब रैंकिंग फीचर भी ऐड हो चुका है। तो अगर आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन राइट करते हो तो आपका नाम आपके फोटो के साथ टॉप टेन स्टूडेंट्स में आपको दिखाई देगा। आपको ही नहीं, जितने भी लोग क्विज लगाएंगे उन सबको दिखाई देगा, कुछ इस तरीके से, ताकि आपको भी एक अंदर से मोटिवेशन मिल सके कि आपको भी यहां तक पहुंचना है, ताकि सब लोग आपको टॉप टेन में देख सकें। और वैसे भी आप तो आपकी इन Current Affairs का रिवीजन करवाने के लिए मैं इसका ऑडियो भी तैयार कर रहा हूं, तो दिन में चार से पांच मिनट निकाल करके वो आप ऑडियो सुन लीजिए, ताकि आपका इन Current Affairs का फिर से रिवीजन हो जाए। क्योंकि आपको पता है चीज़ों को पढ़ना इंपॉर्टेंट है, लेकिन समय समय पर उनका रिवीजन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रिवीजन नहीं करोगे तो वो सारी चीज़ें आप भूल जाओगे। तो आप ही के लिए मैं इसका रिवीजन ऑडियो तैयार कर रहा हूँ। तो उस ऑडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर के आप मुझे फॉलो कर लीजिए। और फॉलो करने के बाद में पास में जो बेल आइकन आएगा आप उसे जरूर दबा लेना, ताकि जब भी मैं ऑडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और एप्लीकेशन अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किए तो उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वहीं पर आपको क्विज, वीडियो, पीडीएफ सब मिल जाएंगे। तो इस प्रश्न का उत्तर आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिए। चलिए अब मिलते हैं Current Affairs के रिवीजन वीडियो में। Thank you guys.